हे व्हाट्सअप गाइस, आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने डिवाइस में pocket mode या background Streaming को कैसे इनेबल कर सकते हैं। अब ये कोई नया फीचर नहीं है, Realme ui 2.0 पे भी ये फीचर था एंड 3.0 पे भी है, लेकिन काफ़ी लोग गाली दे रहे हैं Realme को कि क्यों ये फीचर रिमूव कर दिया गया। तो भाई नहीं रिमूव कर दिया गया है, बस इसका नाम चेंज हो गया है। एंड जिनको नहीं पता कि ये क्या होता है, भाई इससे आप जैसे कि youtube यूज़ कर रहे हैं तो आप सिंपली youtube को background में डाल सकते हैं एंड अदर ऐप यूज़ करेंगे तो भाई background में वो चलता रहेगा, मतलब गाने वाने बजते रहेंगे, चाहे जो ऐप यूज़ करो चाहे फ़ोन को लॉक करके यूज़ करो, गाना बजता रहेगा। तो भाई Realme को गाली मत दो, सिंपली इनेबल कर लो। सो लेट्स बिगिन। तो इस फीचर को इनेबल करने के लिए तुमको चले जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाके नीचे चले जाना है, नीचे जाएंगे थोड़ा तो यहाँ पे मिल जाएगा स्पेशल features, ठीक है। स्पेशल फीचर पे क्लिक करना है। आप डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं उधर सर्च बार से स्मार्ट साइड बार, ठीक है, लेकिन इसमें आ गए हैं तो यही है, इधर सामने आपको मिल जाएगा ये स्मार्ट साइड बार, ठीक है। इस पर क्लिक कर देना है एंड बस इसको कर देना है इधर से इनेबल। इनेबल करके एग्री एंड कंटिन्यू। तो यहाँ पे इसके सारे features को कर देना है on. So apps, smart recommendation, ये सारी चीज़ें, ठीक है। हाइड फ्लोटिंग बार भी ऑन ही रखना बिकॉज बाकी पता चलता रहे। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक स्लाइडर, इधर इसे डॉट टाइप का रहेगा, क्लिक करोगे तो ये मेनू खुल जाएगा इसका, जिसमें काफ़ी सारे टूल्स हैं। अब background Streaming यूज़ करने के लिए तो भाई तुमको चले जाना है youtube पे या किसी भी ऐप्स में जाके सिंपली कर सकते हो। जस्ट लाइक मैं youtube में चले जाता हूँ एंड देखो जैसे ही मैं youtube में आया हूँ, अब इसको आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे आपको फीचर मिल जाएगा background स्ट्रीम का, इधर टूल बार के ऊपर ही मिल जाएगा background स्ट्रीम, ठीक है। अब मैं एक वीडियो भी प्ले करके शो कर देता हूँ ज्ञान थेरेपी सर का, एंड उसके बाद जब इसको कर देंगे तो देखो चलने लगी है, ऐड वैड आने लगा है। तब background स्ट्रीम को ऑन कर दो, ऐप हो जाएगा कट एंड यहाँ पे नोटिफिकेशन आ जाएगा कि background स्ट्रीम हो रही है, ठीक है। पूरा साउंड बज रहा है। फ़ोन को कर दो बंद, फ़ोन को बंद कर दो, चाहे जो करो ये चलता रहेगा। यही है background स्ट्रीम, आप इजी से यूज़ कर सकते हो, जो मन चाहे करो, ठीक है। बंद करना है तो इस पर क्लिक कर दो, डायरेक्ट उधर पहुंच जाओगे। एंड अगर जैसे बाहर फिर जाना है तो अगेन दोबारा चले जाओगे तो ऐसे भी बंद हो जाएगा ये। बट अगर आपको उधर बाहर से बंद करना है तो यहाँ से फिर जाके फिर background स्ट्रीम में जाके इधर ऊपर एकदम क्लिक कर दोगे, एग्जिट background स्ट्रीम बंद हो जाएगा। तो इस वाला फीचर काफ़ी कमाल का फीचर है। तो लोग काफ़ी गालियाँ दे रहे थे Realme को, भाई हटा दिया हटा दिया, नहीं हटाया है, अभी भी है, यूज़ करो मस्त। एंड अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दें एंड ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर दें। एंड अगर आपको कोई और वीडियो चाहिए तो जरूर से कमेंट कर दें, मैं उसको भी बना दूंगा। Thanks for watching.